अस्सलाम वालेकुम, आज हम बनाएंगे suji ka tukri wala halwa। इसके लिए ये मैंने एक कप पानी लिया है, एक कप चीनी, इसका शीरा बनाएंगे। ये मैंने डेढ़ कप Suji ली है, क्रश्ड कोकोनट आधा कप, खुश्क दूध आधा कप, बादाम और पिस्ते इस तरह मैंने लिए, ले लिए हैं गार्निश के लिए, सब्ज़ इलायची आधी टीस्पून पिसी हुई। शीरा बनाएंगे पहले सबसे चीनी का, और पानी को चूल्हे पे रखेंगे सॉस पैन में डाल के, और साथ ही चीनी डाल देंगे। इसको दो से तीन बार जलाने हैं, चीनी को अच्छी तरह मिक्स करना है, इस तरह चम्मच की मदद से हिलाएं। इसको बहुत ज़्यादा थिक नहीं करना हमने, सिर्फ इसको मिक्स करना है। एक कप चीनी एक कप पानी मैंने लिया है। अब इसका चूल्हा बंद करके मैंने कढ़ाई में एक कप घी लिया है, उसके अंदर मैंने Suji डाल दी है। इसको स्लो आंच पे भूनना है। आप चाहें तो देसी घी ले लें, चाहें तो दूसरा ले लें, लेकिन ये घी में बनेगा, ऑयल में नहीं सही बनता, घी में अच्छा लगता है। इसको स्लो आंच पे इतनी देर भूनना है कि खुशबू आने तक। कलर नहीं इसका हमने ब्राउन करना, सिर्फ इसको भूनना है। अब ये भुन चुका है, इसके अंदर क्रश्ड कोकोनट डाल दूंगी ताकि वो भी साथ ही भुन जाए। और बादाम और पिस्ते को भी मैंने काट लिया था, कुछ मैंने वो डिश में लगा के रख दिया है, स्लाइस में काट के उसको ग्रीस करके, और कुछ मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया है। थोड़ी देर इसको भून के फिर इसके अंदर खुश्क दूध डाल दूंगी। ये सॉफ्ट वाला बनेगा, ये वो हार्ड वाली टुकड़ियाँ नहीं बनेंगी, सॉफ्ट वाली जैसे बर्फ़ी होती है उस तरह बनेगा। इसके अंदर साथ ही वो सब्ज़ इलायची भी मैंने डाल दिया है। ये सारी चीज़ों को मिक्स करके अब इसके अंदर शीरा डालूंगी। शीरा मैंने एक कप चीनी और एक कप पानी से बनाया, मैंने बहुत थिक वाला नहीं बनाया क्योंकि ये दूध डालने से भी और इस तरह शीरा डालने से भी ये सॉफ्ट बनेगा। सिर्फ थोड़ी देर इसको हिलाना है, ये Suji थोड़ी फूलेगी भी, इसको साथ ही हिलाते जाना है। मैंने डेढ़ कप Suji में एक कप घी डाला है। मैं डिस्क्रिप्शन में मैंने क्वांटिटी दी होती है, आप चेक कर लिया करें। ये बर्फ़ी की तरह बनेगा सॉफ्ट। अब ये भुन चुका है, मैंने चूल्हा बंद कर दिया है। ये आप देख सकते हैं वॉल्यूम में भी थोड़ा सा ज़्यादा हो गया है।
अब इसको उस प्लेटर में निकालूंगी जिसको मैंने ग्रीस करके पहले रखा हुआ है तैयार करके। ये आप पहले कर लिया करें। इस तरह अब इसको डाल के हलवे को अच्छी तरह स्प्रेड कर दूंगी। फिर ठंडा होने के बाद इनको काटूंगी। अगर आपने हार्ड वाली बनानी है तो फिर आप इसके अंदर दूध भी ना ऐड करें और फिर एक कप चीनी में आपने आधा कप पानी डाल के शीरा बनाना है। मैंने ये सॉफ्ट वाली बनाई है। अब इनको काट के अच्छी तरह काट लगाऊंगी और फिर आराम से निकालूंगी। मैंने पहले भी बहुत से हलवे बनाए हैं, मैं उनका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वो भी ट्राई करना। सर्दियों में हलवे बहुत अच्छे लगते हैं। अब देख सकते हैं ये बिल्कुल बर्फ़ी की तरह टुकड़ियाँ भी बनी हैं और सॉफ्ट भी हैं। और आपने ठंडा होने के बाद इनको काटना है। आपको मेरी video अच्छी लगती है तो आप इसे लाइक करें, मेरे चैनल को subscribe करें, अपनी फैमिली फ्रेंड्स में शेयर करें। ये देख सकते हैं, देखने में भी कितनी अच्छी लग रही हैं और टुकड़ियाँ भी बहुत अच्छी बनी हैं। Thanks for watching. Okay, अल्लाह हाफिज़।